बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे sanskrit sahitya के paper-2 के बारे में, यानी कि sanskrit का जो सेकंड पेपर है ba 6th semester में, उसमें आपको क्या पढ़ना होता है, उसमें आपको आयुर्वेद और स्वास्थ्य विज्ञान पढ़ना होता है। ठीक है, हालांकि इसमें कई ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आयुर्वेद और स्वास्थ्य विज्ञान, प्राकृतिक चिकित्सा और योग, ऐसे तमाम प्रकार के आपको चीज़ें बताई गई हैं। तो आपको जो भी पसंद है या फिर जो भी आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी में चलता है वही आपको लेना होता है। हालांकि इसमें आपको चूज करना होता है कि आप क्या पढ़ें। जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर रहे होते हैं उस दौरान ही आपको चूज करना होता है। तो आयुर्वेदा और स्वास्थ्य विज्ञान से बनने वाले इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आज के वीडियो के माध्यम से मैं देखूंगा। अधिकतर विश्वविद्यालयों में इसी चीज़ को फॉलो किया गया है। प्राकृतिक चिकित्सा और योगा से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, यानी उसका भी महासंग्राम वीडियो में आने वाले समय में आपको दे दूंगा, तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आयुर्वेद और स्वास्थ्य विज्ञान से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो आपके प्रश्न होंगे उनको मैं चर्चा करूंगा mahasangram revision class 2024 और 25 की परीक्षाओं के लिए। एक बात यहाँ पर मैं आपको और बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो में आपको अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घोत्तरीय कैसे भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, आप उन चीज़ों को करने के योग्य होंगे, कुछ जानकारी आपको लगेगी। ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के लिए भी यह लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इसमें छोटे-छोटे प्रश्नों को भी समाहित किया गया है, तो उससे क्या होगा कि आपकी ऑब्जेक्टिव टाइप की जो परीक्षाएं हैं उनकी तैयारी भी हो जाएगी। तो ऑब्जेक्टिव लिखित दोनों के लिए लेक्चर है, ध्यान रखिएगा। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पहला प्रश्न है, आयुर्वेदा किन दो शब्दों के मेल से बनता है? आयुर्वेद जो है sanskrit के दो शब्दों से मिलकर के बना है। पहला शब्द है आयुष और दूसरा शब्द है वेद। तो आयुष और वेद शब्द से मिलकर के बना है आयुर्वेदा, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आपसे परीक्षा में प्रश्न ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि आयुर्वेद किन दो शब्दों से मिलकर के बना है, तो ऑप्शन में होगा आपका आयुष और वेद, तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से कई ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके यहाँ पर दिखाई पड़ रहे होंगे जो बनेंगे, यानी कि ये प्रश्न ऑब्जेक्टिव में भी अति लघुत्तरीय में भी दोनों में पूछे जा सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, आयुष तथा वेद का क्या अर्थ है? आयुष का मतलब होता है, आयुष का अर्थ जीवन या दीर्घायु से होता है। किससे होता है? दीर्घायु से होता है। दीर्घायु माने लंबी आयु, ठीक है, तो जीवन या फिर दीर्घायु से होता है आयुष का मतलब, ठीक है। और वेद का मतलब क्या होता है? वेद का मतलब होता है ज्ञान। दीर्घायु तथा ज्ञान, इन दोनों का मतलब होता है, यानी कि एक प्रकार से मतलब इसका मतलब हुआ कि दीर्घायु का ज्ञान, दीर्घायु का ज्ञान ये आयुर्वेद का मतलब होता है कि आप लंबे समय तक जीवित कैसे रह सकते हैं, इसी का ज्ञान आयुर्वेद कहलाता है। आयुर्वेद का सिंपल सा अर्थ है कि आप लंबे समय तक कैसे जीवित रहते हैं या लंबे समय तक आप जीवित रहें या दीर्घायु दीर्घ दीर्घायुष्मान हो आप, ठीक है। तो इसके लिए एक प्रकार से किन किन चीज़ों का प्रयोग करना है वही सब चीज़ें आप इसमें पढ़ते हैं। तो इसका अर्थ आपको क्लियर हो गया। तो परीक्षा में प्रश्न पूछेगा आयुर्वेद दो शब्दों से मिलकर के बना, आयुष और वेद, जिसमें आयुष का क्या अर्थ है? तो आयुष का मतलब होता है दीर्घायु या फिर जीवन, ठीक है। वेद का क्या अर्थ होता है? ज्ञान से, ठीक है। वेद जो शब्द है ये sanskrit के विद धातु से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? sanskrit के विद धातु से बना हुआ है वेद। ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, क्लियर। आगे देखेंगे, तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तीसरा प्रश्न है, आयुर्वेद का रचना काल कितने वर्षों पुराना माना जाता है? आयुर्वेद का जो रचना काल है लगभग और लगभग पाँच हजार, मतलब पाँच हजार से लाखों वर्ष पुराना माना गया है आयुर्वेद का रचना काल, ठीक है। तो ये भी प्रश्न ऑब्जेक्टिव में आपका बन सकता है। चौथा क्वेश्चन है, आयुर्वेद का दूसरा शब्द क्या है? आयुर्वेद का दूसरा शब्द क्या है? आयुर्वेद का दूसरा शब्द होता है वेद, ठीक है। आयुर्वेद का दूसरा शब्द है वेद। ऑप्शन नंबर मतलब किसका, तो ये ध्यान रखेंगे इन चीज़ों को। आयुर्वेद के पर्याय क्या हैं? देखिए आयुर्वेद के पर्याय की अगर बात की जाए तो देखिए शाखा, विद्या, सूत्र, ज्ञान, शास्त्र, लक्षण और तंत्र, ये सब आयुर्वेद के पर्याय शब्द हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे। छठा क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न है आयुर्वेद की संक्षिप्त परिभाषा दीजिए। आयुर्वेद की संक्षिप्त परिभाषा दीजिए, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। आयुर्वेद की संक्षिप्त परिभाषा बताइए। देखिए आयुर्वेद की परिभाषा में आपका हितायु, अहितायु, सुखायु और दुखाय, इन चारों आयु का वर्णन जिस शास्त्र में किया जाता है वही आयुर्वेद है। हित आयु यानी जिस जे, जे हित आयु माने होता है कि आपकी सिद्धि हो, आपका हित हो। अहित आयु, ठीक है, अहित हो, सुखायु और दुखायु। तो हित, अहित, सुख और दुख, ये चारों आयु जो होते हैं इन्हीं का वर्णन जिस शास्त्र के अंतर्गत किया जाता है वही होता है आपका आयुर्वेदा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सातवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आयुर्वेद में हित आयु का क्या अर्थ होता है? हित आयु का मतलब होता है सबका हित करने वाला, एक प्रकार से ये हित आयु का मतलब होता है, ठीक है। अहित आयु का क्या अर्थ होता है आयुर्वेदा में? अहित आयु का मतलब होता है हित आयु के गुणों से रहित अर्थात विषम गुणों वाला अहित आयु होता है, जिसमें अहित वाला सारा का सारा जो फंक्शन होता है वो दिया होता है। नौवां नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है आयुर्वेद में सुखाय से क्या मतलब होता है? सुखायु से बताएं। आयुर्वेद में सुखायु से मतलब होता है मनुष्य, जो मनुष्य शारीरिक और मानसिक रोगों से रहित हो अर्थात किसी प्रकार का कष्ट ना हो, वही सुखायु कहलाता है। यानी ऐसा मनुष्य जिसको कोई रोग दोष ना हो तो वो सुखायु होती है। आयुर्वेदा में जो दुख आयु है उससे क्या मतलब होता है? तो दुख आयु की अगर बात की जाए तो आयुर्वेदा में सुख आयु के गुणों के रहित यानी कि विपरीत गुणों वाला दुख आयु कहलाता है, जिसमें आपके शरीर में बहुत सारे रोग कष्ट हों तो आपका जीवन दुखित बीत रहा हो तो दुख आयु होता है, ठीक है। तो ये चार चीज़ें जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं किसमें, आयुर्वेदा में कौन कौन सी? हित आयु, अहित आयु, सुख आयु और दुख आयु, ये चारों जिन शास्त्रों में इन चारों का अध्ययन किया जाता है उसी शास्त्र को आयुर्वेद कहते हैं। ये बात आप ध्यान रखेंगे।
आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। बताएं चरक कौन थे? तो चरक कौन थे भैया? चरक जो है ये कुषाण राज्य के राजवैद्य थे, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आयुर्वेद के जनक माने जाते हैं चरक, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चरक चिकित्सा भी बड़ी फेमस है। चरक चिकित्सा में होता क्या है कि रोगनाशक और रोग निरोधक दवाओं के बारे में बताया जाता है। और चरक संहिता में बात की जाए तो सोना, चांदी, लोहा, पारा इन सभी धातुओं के भस्म के उपयोग का वर्णन मिलता है। चरक को चिकित्सा जगत का जनक माना जाता है और महर्षि चरक की जीवनी पढ़ करके पता चलता है कि प्राचीन मतलब भारत की जो प्राचीन विज्ञान पद्धति है इससे जुड़े चिकित्सा के तौर तरीके कितने आधुनिक थे। मतलब एकदम से वैज्ञानिक चीज़ें उसमें चरक संहिता में सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। चरक बहुत विद्वान आदमी थे, बहुत ही बड़े एक प्रकार से विद्वान थे। और चरक के बारे में अगर बताऊं तो चरक संहिता में हर एक उस चीज़ के बारे में बताया गया है जो चीज़ आज वैज्ञानिक या फिर जो आजकल के डॉक्टर जो है प्रयोग करते हैं, उन सभी चीज़ों की पहले से विशेषता बताई गई है। चरक संहिता में शारीरिक रचना की विशेषता भी बताई गई है। मनुष्य की शरीर रचना के बारे में चरक संहिता का वर्णन काफ़ी अल्प विकसित है और शरीर में दांत और नाखूनों सहित अस्थियों की कुल संख्या 360 बताई गई है। बत्तीस दांत होते हैं मनुष्य के, बत्तीस दांतों के कोटर, बीस नाखून और साठ अंगुलियाँ मतलब अंगुली अस्थि, बीस लंबी अस्थि, चार लंबी अस्थियों के आधार, ऐसे टू दो एड़ी, चार टखने की हड्डी, चार कलाई की हड्डी, चार अग्रबाहों की हड्डी, चार टांगों की हड्डी, दो बाहों की कोहनी के पटल, दो जांघ की खोखली हड्डी, पांच जो है स्कंधास्थि, ठीक है, दो दो ठू हंसली और दो ठू नितंब फलक, ठीक है। इसके अलावा एक सार्वजनिक अस्थि, पैंतालीस ठू पीठ हड्डी मतलब पीठ की हड्डियाँ जो होती हैं वो, चौदह ठू वक्ष वक्ष अस्थि होती है मतलब हड्डियाँ, चौबीस ठू पसलियाँ होती हैं, चौबीस गर्त होते हैं। तो ये तमाम प्रकार की उन्होंने चीज़ें बताई हैं, ठीक है। तो मैं चर्चा करूंगा इन सभी मुद्दों पर, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आप इन चीज़ों को देखें। तो चरक कौन थे भैया? चरक की अगर बात की जाए तो चरक जो थे ये कनिष्क के दरबारी चिकित्सक थे। चूँकि कनिष्क जो था, कनिष्क जो था एक कुषाण का बहुत ही फेमस राजा हुआ है कनिष्क, उसी के दरबारी चिकित्सक के रूप में चरक विद्यमान थे। आयुर्वेद विज्ञान में भी योगदान दिया इन्होंने और चरक संहिता नामक चिकित्सा ग्रंथ का संकलन किया जो कि बहुत ही फेमस है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। आयुर्वेद की जो इनकी पुस्तक है चरक संहिता, उसमें उन्होंने लगभग 340 प्रकार के पौधों के बारे में और लगभग 2000 प्रकार के जानवरों का एक प्रकार से उल्लेख उन्होंने किया है चरक संहिता में। चरक संहिता की अगर बात करें तो चरक संहिता का विकास ईसा पूर्व की तीसरी शताब्दी और ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी के बीच में इसका रचना काल माना जाता है। चरक संहिता आज जिस रूप में मौजूद है, ऐसा माना जाता है कि इसकी उत्पत्ति पहली शताब्दी ईसा पूर्व में हुई होगी, ठीक है। चरक संहिता में 120 अध्याय हैं, आठ खंड हैं। चरक संहिता संहिता श्लोक की बात करें तो छियालीस से सैंतालीस आयुर्वेद में मानसिक स्वास्थ्य में कहा गया है कि जिसकी आत्मा, मन और इंद्रिय स्वस्थ हो वही वास्तव में स्वस्थ होता है। तो आत्मा, मन और इंद्रियां ती, तीनों स्वस्थ होने चाहिए, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो चरक कौन थे? चरक जो थे कुषाण राज्य के राजवैद्य थे। अच्छा, चरक से ही बहुत ज़्यादा प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, ये बात आप ध्यान रखेंगे। बारह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है आयुर्वेद का जनक किसे माना जाता है? आयुर्वेद का जनक जो है चरक को माना जाता है, ये भी प्रश्न आपकी परीक्षा में ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछा जाएगा, चरक के गुरु कौन थे? तो चरक के गुरु थे आचार्य वैशंपायन, ठीक है। आचार्य वैशंपायन जो थे ये चरक के गुरु थे, ये बात भी ध्यान रखेंगे। चौदह नंबर प्रश्न आपसे बन सकता है एग्जाम में, चरक संहिता किसने लिखा था? बताएं, चरक संहिता किसने लिखा था? चरक संहिता आचार्य चरक ने लिखा था, ये भी प्रश्न ऑब्जेक्टिव में प्रश्न आपसे बनेगा। चरक का जन्म कहाँ पर हुआ था? चरक का जन्म कश्मीर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर, सुश्रुत कौन थे? सुश्रुत की अगर बात की जाए तो प्राचीन भारत के महान चिकित्सा शास्त्री रहे हैं सुश्रुत, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। सुश्रुत की अगर बात की जाए तो कनिष्क के राज दरबार में रहते थे, ठीक है, ये सब कनिष्क के ही दरबार में आप देखेंगे आयुर्वेद का विकास बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है। सुश्रुत किस सर्जरी के जनक थे? किस प्रकार की सर्जरी? तो सुश्रुत जो थे पहले प्लास्टिक सर्जरी के सर्जक मतलब कि जनक माने जाते हैं। प्लास्टिक सर्जरी का जनक जो है कौन माना जाता है? महर्षि सुश्रुत माने जाते हैं। बहुत ही विद्वान आदमी, बहुत ही काबिल जो है सर्जरी के जनक माने जाते हैं और बहुत ही विद्वान आदमी थे, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत ही जो है ब्रिलियंट किस्म के या आधुनिक मनोवैज्ञानिक मतलब आधुनिक जो सर्जन है या चिकित्सक हैं उनसे लाख गुना आप देखेंगे ये लोग बहुत ही विद्वान और बहुत ही जो है काबिल तारीफ थे। उन्नीस नंबर प्रश्न है, शल्य चिकित्सा के जनक किसे कहा जाता है? तो शल्य चिकित्सा का जनक जो है किसको कहते हैं? सुश्रुत को शल्य चिकित्सा का जनक माना जाता है। ये बात ध्यान रखेंगे, ऑब्जेक्टिव में हंड्रेड परसेंट प्रश्न आएगा। ये सब प्रश्न रट लीजिएगा एकदम से, ठीक है। आगे देखेंगे बीस नंबर प्रश्न है, वाग्भट्ट कौन थे? वाग्भट्ट जो है अष्टांग संग्रह के रचयिता थे। अष्टांग संग्रह के रचयिता कौन थे? वाग्भट्ट थे। वाग्भट्ट एक ऋषि हैं। वाग्भट्ट का जन्म कहाँ पर हुआ था? वाग्भट्ट का जन्म हुआ था सिंधु देश में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, वाग्भट्ट के पितामह का क्या नाम था? वाग्भट्ट के पितामह का क्या नाम था भैया? तो वाग्भट्ट के पितामह का नाम था, बताइए, वाग्भट्ट के पितामह का क्या नाम था? फटाफट से आप बताएंगे। तो सिंधु देश में इनका जन्म हुआ था, इनके पितामह का नाम था यानी दादाजी का नाम था वाग्भट्ट, ठीक है, और उन्हीं के नाम पर भी एक प्रकार से इनका नाम वाग्भट्ट ही उन्होंने रखवा लिया, मतलब रख लिया गया। अगला प्रश्न तेईस नंबर, सारंगधर कौन थे? सारंगधर की अगर बात की तो सारंगधर जो है ये सारंगधर संहिता के रचनाकार हैं, ध्यान रखेंगे। सारंगधर किसके दरबारी कवि थे, ये भी प्रश्न परीक्षा में लगातार पूछा जाएगा। सारंगधर की अगर बात की तो सारंगधर रणथंभौर राज्य के राजा हमीर थे, उन्हीं के गुरु थे राघवदेव, उनके पोते थे, ठीक है।
तो रणथंभौर के राजा हमीर के गुरु राघवदेव के पोते थे सारंगधर, ध्यान रखिएगा। 25 नंबर प्रश्न, सारंगधर संहिता में कुल कितने अध्याय हैं? सारंगधर संहिता में जो है बत्तीस अध्याय हैं कुल मिलाकर के, ध्यान रखिएगा, परीक्षा में हंड्रेड परसेंट प्रश्न आएगा ये सब। छब्बीस नंबर प्रश्न है, भाव मिश्र कौन थे? भाव मिश्र जो है उनको आयुर्वेद का अंतिम आचार्य माना जाता है। किसको? भाव मिश्र को, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे, परीक्षा में प्रश्न आएगा। भाव मिश्र के ग्रंथ का नाम क्या था बताएं? भाव मिश्र के ग्रंथ का क्या नाम था? तो भाव मिश्र के ग्रंथ का नाम था भाव प्रकाश। क्या नाम था? भाव प्रकाश नाम था उनके ग्रंथ का। ये बात आप ध्यान रखेंगे, परीक्षा में प्रश्न आएगा। तो ऑब्जेक्टिव वाले जो हैं, जो तैयारी मतलब ऑब्जेक्टिव सोच रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव परीक्षाओं की तैयारी कैसे करें, तो आप इस वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा। यहाँ से लगभग आपके सौ से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप की परीक्षा के लिए प्रश्न तैयार हो जाएंगे। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, चरक संहिता क्या है? चरक संहिता क्या है भाई, फटाफट से आप बताएंगे। चरक संहिता क्या है? चरक संहिता आयुर्वेद का प्रसिद्ध ग्रंथ है जिसकी रचना चरक मुनि ने करी है। उनतीस नंबर प्रश्न है, चरक संहिता के रचनाकार कौन है? तो चरक संहिता के रचनाकार जो है आचार्य अग्निवेश तथा चरक मुनि स्वयं है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तीस नंबर प्रश्न है, चरक संहिता कितने भागों में विभक्त है? चरक संहिता की अगर बात की है तो आठ भागों में बटी हुई ये रचना है चरक संहिता, ठीक है। ये सब प्रश्न ऑब्जेक्टिव में आएंगे, हंड्रेड परसेंट एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला है नहीं। इकतीस नंबर प्रश्न है, चरक संहिता किस भाषा में लिखी गई है? जाहिर सी बात है चरक संहिता किस भाषा में लिखी गई होगी? पाली या प्राकृत भाषाओं में लिखी गई चरक संहिता, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, चरक संहिता में कितने अध्याय हैं? चरक संहिता में कुल मिलाकर के एक सौ बीस अध्याय हैं, ठीक है। कितने अध्याय हैं भैया? एक सौ बीस अध्याय हैं चरक संहिता में। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, चरक संहिता के सूत्र स्थानम में कितने अध्याय हैं? चरक संहिता के सूत्र स्थानम में कितने अध्याय हैं? सूत्र स्थानम में तीस अध्याय हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न चौंतीस नंबर, निदान स्थानम मतलब कि ये जो है इसमें कितने अध्याय हैं? निदान स्थानम में चरक संहिता के, चरक संहिता के निदान स्थानम में आठ अध्याय हैं जो कि एक सौ बीस अध्याय हैं, तो ये स्थानम में बटी हुई, तो निदान स्थानम जो है इसमें आठ अध्याय हैं। विमान स्थानम में कितने अध्याय हैं? तो विमान स्थानम में अगर बात की है तो विमान स्थानम में भी आठ अध्याय हैं, ठीक है। छत्तीस नंबर प्रश्न, शरीर स्थानम में कितने अध्याय हैं? ये मतलब इसी का चरक संहिता के ही भाग है ये, शरीर स्थानम, इंद्रिय स्थानम, ठीक है, ये सब चिकित्सा स्थानम, कल्प स्थानम, सिद्धि स्थानम, अष्टांग हृदयम, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। बताएं तो जो है ये शरीर स्थानम में कितने अध्याय हैं? शरीर स्थानम में भी आठ अध्याय हैं, ठीक है। इंद्रिय स्थानम में कितने अध्याय हैं? बारह अध्याय हैं इंद्रिय स्थानम में, ओके। अगला क्वेश्चन है अड़तीस नंबर, चरक संहिता के चिकित्सा स्थानम में कितने अध्याय हैं बताएं। अड़तीस नंबर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चरक संहिता के चिकित्सा स्थानम में कितने अध्याय हैं? तो तीस अध्याय हैं उसमें। ऑप्शन नंबर मतलब कि इसका ये जो है चरक संहिता में कितने चिकित्सा स्थानम में चरक संहिता के कितने अध्याय हैं? तीस अध्याय हैं।
उनतालीस नंबर प्रश्न है, चरक संहिता के कल्प स्थानम में कितने अध्याय हैं? तो कल्प स्थानम में बारह अध्याय हैं। ये सब ध्यान रखिएगा, परीक्षा में आ सकता है। चरक संहिता के सिद्धि स्थानम में कितने अध्याय हैं बताएं? चरक संहिता के सिद्धि स्थानम में कितने अध्याय हैं? तो उसमें बारह अध्याय हैं। अष्टांग जो है अष्टांग हृदयम में किसका वर्णन किया गया है? तो अष्टांग हृदयम में अगर बात की जाए तो अष्टांग हृदयम में शल्य चिकित्सा, काय मतलब काया चिकित्सा, साला सालाक इन सभी आठ अंगों का वर्णन किया गया है, मतलब कि और आठ अंगों का वर्णन किया गया है, काया चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, सालाक, इन सभी का वर्णन किया गया है। ठीक है, आगे देखेंगे चरक कौन थे? तो चरक कुषाण राज्य के राजवैद्य थे। आचार्य चरक आयुर्वेद के जनक माने गए हैं और भारत ही नहीं बल्कि विदेशों में भी चरक एक महर्षि एवं आयुर्वेद विशारद के रूप में प्रसिद्ध हैं। महर्षि चरक की जन्मतिथि के बारे में कुछ निश्चित अता पता नहीं विद्वानों को, लेकिन फिर भी कुछ विद्वानों ने एक प्रकार से अपने हिसाब से या फिर शोध जो भी हुए हैं इनके ऊपर, उनके अकॉर्डिंग बताया गया कि आज से तेईस सौ या चौबीस सौ साल पहले इनका जन्म आज के लगभग हुआ था। ठीक है, यानी पहली शताब्दी या दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में इनका जन्म मान सकते हो आप। ठीक है, जैसे जो है इस समय दो हज़ार की क्या चल रहा है, दो हज़ार चल रहा है, तो लगभग आप तीसरी चौथी शताब्दी मान सकते हो या चौथी पाँचवीं शताब्दी या तीसरी चौथी शताब्दी। ठीक है, आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। चरक किसका राजवैद्य है? चरक एक महर्षि हैं और आयुर्वेद विशारद के रूप में विश्वविख्यात हैं। वे कुषाण राज के राजवैद्य थे, बेसिकली कनिष्क वगैरह जो थे उन्हीं के। कुषाण राज में और भी राज शासक हुए हैं जिनके काल में चरक मुनि रहे हैं। अगला प्रश्न, चरक संहिता किसने लिखी थी? तो महर्षि चरक ने औषधि जड़ी बूटियों पर एक पुस्तक लिखी है जिसमें तमाम प्रकार की औषधियों के बारे में उन्होंने बताया है। चरक संहिता पुस्तक लिखी किसने? चरक ने लिखी। इसमें लगभग 2000 से अधिक औषधीय जड़ी बूटियों का और उनके उपयोग का भी उल्लेख किया गया कि इसका उन, उन औषधियों का किन रोगों में और कैसे उपयोग करना, सारी बातें लिखी हुई है। पैंतालीस नंबर प्रश्न, चरक का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? तो महर्षि चरक का जन्म जो है भारत के कश्मीर में हुआ था और उन्होंने आयुर्वेदिक चिकित्सा के अलग अलग पहलुओं का अध्ययन किया और इन सभी अध्ययन को उन्हें अपनी संहिता ग्रंथ में शामिल किया। महर्षि चरक की संहिता ग्रंथ भारतीय चिकित्सा इतिहास का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ या अंग माना जाता है। तो चरक का एक प्रकार से जन्म जो है भारत के कश्मीर में हुआ था और लगभग आज जो है आज से लगभग तेईस तेईस या चौबीस सौ वर्ष पहले इनका जन्म हुआ था। छब्बीस मतलब छियालीस नंबर प्रश्न है, आयुर्वेद कौन से वेद में है? तो आयुर्वेद ही आयुर् मतलब कि अथर्ववेद जो है उसी में आप देखेंगे आयुर्वेद के बारे में बताया गया है। अथर्ववेद का ही एक प्रकार से आयुर्वेद का मूल आधार है। अथर्ववेद में आयुर्वेद से रिलेटेड विभिन्न विषयों का वर्णन आपको मिल जाएगा, जिसमें मुख्य रूप से वैद्य का क्या गुण होना चाहिए, एक डॉक्टर के क्या गुण होने चाहिए, क्या क्वालिटी एक डॉक्टर के अंदर होनी चाहिए, बात भी मिलेगी।
कर्म या विसज यानी उसका कर्म क्या होगा, भैषज उसका भेष कैसा होगा, दीर्घायुष कैसे मतलब लंबा कैसे जिया जाए, बाजीकरण हो गया, रोगनाशक हो गया, विभिन्न प्रकार की रोगनाशक विभिन्न मणियाँ, प्राण चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, वशीकरण, जल चिकित्सा, सूर्य चिकित्सा, विविध औषधियों के नाम, गुण, कर्म, ये सब आपको मिल जाएंगे अथर्ववेद से ही। आयुर्वेद में ये सब चीज़ें ग्रहण की गई हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। यानी कि वेदों में आप देखेंगे अथर्ववेद जो है उसमें जो है चिकित्सा वगैरह से रिलेटेड जानकारी बताई गई थी, जिसको आयुर्वेद के नाम से बाद में आयुर्वेद जो है वो अथर्ववेद का ही अंग है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त जानकारी दी गई। अगर आपको जो है टाइम मिला तो मैं और भी चीज़ों को आपको बताने का प्रयास करूंगा, इसमें और भी प्रश्नों को मैं दूंगा आपके परीक्षा तक आते आते। सैंतालीस नंबर प्रश्न, चरक और सुश्रुत में क्या अंतर है? चरक एक ऋषि हैं और सुश्रुत भी एक ऋषि हैं। चरक संहिता और अष्टांग संग्रह, चरक संहिता चरक ने लिखा, अष्टांग संग्रह सुश्रुत ने लिखा है। इनके इस तौर पर औषधि ज्ञान से संबंधित दोनों हैं, जबकि सुश्रुत संहिता मुख्य रूप से शल्य ज्ञान से संबंधित है, यानी प्लास्टिक सर्जरी से रिलेटेड है शल्य चिकित्सा। सुश्रुत को भारत में शल्य चिकित्सा का जनक माना जाता है और उनकी रचनाएं सुश्रुत संहिता के रूप में संकलित हैं। क्लियर? जबकि ये जो है आयुर्वेद के जनक माने जाते हैं। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, आयुर्वेद का सबसे बड़ा ग्रंथ, तो चरक संहिता आयुर्वेद का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है, सबसे बड़ा ग्रंथ है। यह आयुर्वेद का पुराना और सबसे प्रमाणिक ग्रंथ है। भारत का प्राचीन चिकित्सा विज्ञान चिकित्सीय स्थितियों की जानकारी देने के अलावा यह भारत की भौगोलिक, सामाजिक और आर्थिक स्थितियों पर बहुमूल्य जानकारी भी देता है। अथ आयुर्वेद या अथर्ववेद की अगर बात की है तो इस पर कई मूवीज़ बन चुकी हैं। साउथ की अधिकतर मूवीज़ जो होती हैं वो इन्हीं सब औषधियों को लेकर के बनती हैं। मैंने कई मूवीज़ देखी हैं साउथ की। साउथ वाले अपनी संस्कृति से, अपनी प्राचीन संस्कृति से जुड़े हुए रहते हैं, इसीलिए साउथ की मूवीज़ आप देखते हैं बहुत ज़्यादा चलती हैं और बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, क्योंकि वो धरातल से जुड़े हुए हैं। वो उसमें एक प्रकार से वो इंटरनेशनल चीज़ें नहीं दिखाते हैं, ठीक है, कि भाई इसी से सब कुछ होता है, ठीक है। जो आजकल अंग्रेजी दवाएं हैं, अंग्रेजी दवाओं से उसके बैड इफेक्ट होते हैं, उसके नकारात्मक प्रभाव भी आपको देखने को मिलते हैं। एंटीबायोटिक के बिना कोई डॉक्टर दवा नहीं देता है, क्योंकि उनको पता होता है कि भाई अगर कोई रिएक्शन वगैरह हो सकता है इसका, ठीक है। लेकिन जो एक प्रकार से जो चरक वगैरह मुनि की जो दवा होती थी, या अभी भी अगर इनके द्वारा बताई गई औषधियों को आप ढूंढ दें और उनका उचित प्रयोग कर रहे हैं, निश्चित तौर पर आपके कोई बैड इफेक्ट या कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। ये बात ध्यान रखेंगे। और लेकिन ज्ञान होना चाहिए आपको, उचित उचित उपयोग का ज्ञान होना चाहिए यूज करने का, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। आगे देखेंगे उनचास नंबर प्रश्न है, भारत का सबसे पुराना आयुर्वेद ग्रंथ कौन सा है, बताएं।
तो भारत का सबसे पुराना आयुर्वेद ग्रंथ जो है सुश्रुत संहिता भी चरक संहिता के समान ही आयुर्वेद के विषयों से संबंधित आकार ग्रंथ है। और प्राचीन संहिताओं में चरक संहिता और सुश्रुत संहिता, ये दो संहिताएं ही प्राप्त होती हैं। सुश्रुत संहिता शल्य प्रधान ग्रंथ है, ये एक प्रकार से सर्जरी से रिलेटेड है। शल्य माने सर्जरी, तो सर्जरी से रिलेटेड है आपकी शल्य चिकित्सा। और सुश्रुत संहिता जो है, ठीक है, सुश्रुत संहिता जो है ये शल्य से रिलेटेड है। चरक संहिता आपकी ये एक प्रकार से आयुर्वेद के विषयों से रिलेटेड है और इसमें दवा वगैरह के बारे में तमाम प्रकार की बीमारियों के निदान के बारे में बताया गया है। पचास नंबर प्रश्न है, चरक संहिता में कितने अध्याय हैं? इसकी सामग्री को आठ विशिष्ट स्थानों में बांटा गया है, ठीक है। 120 अध्यायों में ये पूरा का पूरा बटा है। आठ, आठ जो एक प्रकार से वो है, क्या बोलते हैं, स्थान, उसमें आप देखते हैं आठ जो है उसमें सूत्र स्थान हो गया, निदान स्थान हो गया, विमान स्थान हो गया, शरीर स्थान हो गया, इसके अलावा इंद्रिय स्थानम हो गया, ठीक है। तो ये सब चिकित्सा स्थानम हो गया, कल्प स्थानम हो गया, ठीक है, और सिद्धि स्थानम हो गया। ये आठ प्रकार के स्नान है, ठीक है, सॉरी स्थान है। कौन कौन से, एक बार फिर से सुनिएगा। आठ स्थान कौन कौन से भाई? आठ स्थानों में बटा हुआ है पूरी की पूरी रचना, जो कि आठ में बीस अध्याय हैं, जिनमें से जो सूत्र स्थान है उसमें तीस अध्याय हैं, निदान स्थान में आठ अध्याय हैं, विमान स्थानम में आठ अध्याय हैं, शरीर स्थानम में आठ अध्याय हैं, ठीक है। ऐसे ही इंद्रिय स्थानम में बारह अध्याय हैं और चिकित्सा स्थानम में तीस अध्याय हैं, ठीक है, कल्प स्थानम में बारह अध्याय हैं और सिद्धि स्थानम में भी बारह अध्याय आपके हैं। तो इस तरीके से ये आठ अध्याय हैं जिसमें बारह बारह तीस बारह, मतलब कि तीन स्थान में बारह बारह हैं, बाकी तीस तीस ती, दो में है और बाकी आठ है, ठीक है। तो ये सब अध्यायों में बटी हुई, कुल मिलाकर के एक सौ बीस अध्याय और आठ स्थानों में बटी हुई पूरी रचना है चरक संहिता। इक्यावन नंबर प्रश्न, चरक संहिता की उत्पत्ति कब हुई? इसकी उत्पत्ति तीसरी से दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी। इसे चरक संहिता भी कहा जाता है और यह प्राचीन भारतीय चिकित्सा का एक विस्तृत पाठ है जिसका श्रेय भारत की पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली आयुर्वेद के चिकित्सक चरक को जाता है। चरक की अगर बात की तो चरक किसके लिए प्रसिद्ध हैं? चरक, जिन्हें चरक मुनि या अग्निवेश भी कहा जाता है, इनका दूसरा नाम अग्निवेश भी है चरक मुनि का। तो एक प्राचीन भारतीय चिकित्सक और विद्वान थे जिन्होंने आयुर्वेद के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। आयुर्वेद चिकित्सा की एक पारंपरिक प्रणाली है जिसकी उत्पत्ति लगभग पाँच हजार साल से भी पहले भारत में थी और आज भी एक प्रकार से इसका प्रयोग हो रहा है। तिरपन नंबर क्वेश्चन से चरक ने क्या लिखा था? आयुर्वेदाचार्य चरक ने मानव कल्याण के लिए आयुर्वेद ग्रंथ चरक संहिता लिखा था। इसमें विभिन्न रोगों के उपचार के लिए आयुर्वेदिक औषधियों की व्याख्या की गई है, जिन्हें सही मात्रा और सही तरीके से प्रयोग करने के उपाय भी दिए गए हैं इस पुस्तक में। चरक संहिता में आयुर्वेद के मूल सिद्धांतों, औषधियों और रोगों के कारणों का वर्णन भी किया गया है।
चौवन नंबर प्रश्न है, भारतीय चिकित्सा का जनक कौन है? तो तीन सौ ईसा पूर्व में जन्मे आचार्य चरक आयुर्वेद की प्राचीन कला और विज्ञान प्राचीन भारत की में विकसित चिकित्सा और जीवन शैली की एक प्रणाली में प्रमुख योगदानकर्ताओं में से एक थे और चरक संहिता मतलब की वजह से या आचार्य चरक को ही चिकित्सा जनक के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और ये एक प्रकार से इनके समान कोई नहीं है चरक मतलब उसमें, बाकी सुश्रुत के समान कोई शल्य चिकित्सा में नहीं है। आगे देखेंगे, पचपन नंबर प्रश्न है, भारत में आयुर्वेद का आविष्कार किसने किया? भारत में आयुर्वेद का आविष्कार किसने किया? तो आयुर्वेद का श्रेय जो है हिंदू का, हिंदुओं के या सनातनी ग्रंथ जो है, पौराणिक जो ग्रंथ है, खास करके देवी देवताओं के जो चिकित्सक थे, खास करके उनका नाम था धन्वंतरी। तो हिंदुओं के देवता हैं धन्वंतरी, वो एक प्रकार से उनको एक प्रकार से आयुर्वेद का श्रेय आविष्कार का श्रेय दिया था धन्वंतरी को, जिन्होंने इसे ब्रह्मा से प्राप्त किया था आयुर्वेद को। और इसकी प्रारंभिक अवधारणाएं वेदों के उस हिस्से में स्थापित की गई जिन्हें अथर्ववेद यानी कि जो है अथर्ववेद में के नाम से जानते हैं। अथर्ववेद में ये एक प्रकार से हिस्सा धन्वंतरी के बारे में बताया गया। ब्रह्मा ने जो धन्वंतरी को बताया था, उनके बीच में जो वार्तालाप हुई थी या जो एक प्रकार से गुरु शिष्य परंपरा हुई थी जिसमें उन्होंने सारी जानकारी ब्रह्मा जी ने बताई थी धन्वंतरी को, वो सब आपको अथर्ववेद में मिल जाएगा। वैदिक चिकित्सा का काल 800 ईसा पूर्व तक चला लगभग, ठीक है। छप्पन नंबर प्रश्न है, चरक और सुश्रुत कौन थे, मतलब कौन है? तो प्राचीन भारत में शल्य चिकित्सकों के एक संप्रदाय को ही धन्वंतरी कहा जाता है और इस संप्रदाय के ही एक प्रसिद्ध चिकित्सक थे सुश्रुत, जो चरक के बाद उत्पन्न हुए और सुश्रुत ने शल्य क्रिया के लगभग 101 यंत्रों का ज्ञान करवाया, जिससे एक प्रकार से जो है सर्जरी की जा सकती है। सुश्रुत भारत में ही नहीं विदेशों में भी विश्व विख्यात, मतलब विदेशों में भी विख्यात हैं और एक प्रकार से हुई, इन पर कई शोध हुए हैं। सत्तावन नंबर प्रश्न <coughs> सॉरी सत्तावन नंबर प्रश्न, सुश्रुत किसके दरबारी कवि थे, मतलब किसके दरबारी थे? चरक जो थे दूसरी शताब्दी ईस्वी के दौरान राजा कनिष्क के दरबार में एक चिकित्सक के रूप में जाने जाते हैं। हालांकि चरक भी थे और सुश्रुत, ये दोनों एक प्रकार से ये कुषाणों के ही शासनकाल में हैं और इसमें कनिष्क का नाम बेसिकली आता है। अट्ठावन नंबर प्रश्न, सर्जरी के जनक कौन है? भारत के आचार्य महर्षि सुश्रुत को पूरी दुनिया फादर ऑफ सर्जरी के नाम से या शल्य चिकित्सा के जनक के रूप में जानती है। ये नहीं कि केवल भारत, पूरी दुनिया की मैं बात कर रहा हूँ। 59 नंबर, सबसे पहले तो शल्य चिकित्सक की अगर मैं बात करूँ तो भगवान जो है भोलेनाथ बाबा थे। शंकर भगवान ने क्या किया था, जो है विष्णु मतलब जब शंकर भगवान ने अपने पुत्र गणेश भगवान का सर अपने उससे काट दिया था तो उनका सर गायब हो गया था त्रिशूल से। तो उसके बाद में भगवान ने हाथी का जो है सिर भगवान गणेश के उस पर सर्जरी करी थी। तो उनसे पहले तो कोई सर्जरी के बारे में जानता नहीं था मेरे हिसाब से। भगवान शंकर हर एक चीज़ को जानने में सक्षम है, हर एक चीज़ को देने में सक्षम है। आप जो भी मांगोगे भगवान भोलेनाथ से सब कुछ मिलता है। आपको बता दूं वो एक प्रकार से इष्ट देव हैं और महादेव हैं, देवों के देव हैं। तो वो एक प्रकार से हर चीज़ करने में उन्होंने जहर को पी लिया था। आप सोचो वो विद्वान आदमी थे, इसीलिए उन्होंने क्या किया, एक बूंद भी जहर अंदर या विष नहीं जाने दिया, कंठ पर ही सारे विष को धारण कर लिया, अपने कंठ पर, अंदर जाने ही नहीं दिया और कंठ पर ही उसको समाप्त कर दिया। अब आप सोचो, ठीक है।
कि वो कितने बड़े एक प्रकार से थे। सभी देवता लोग तो भाई एक कोई अमृत पा रहा था, कोई जो है लक्ष्मी माता निकली तो विष्णु भगवान को, उनके मतलब विष्णु भगवान को मिली, ठीक है। ऐसे ऐसे कल्प वृक्ष निकला तो इंद्र के पास चला गया, ठीक है। ऐरावत हाथी इंद्र को मिल गई। ऐसे ऐसे जो अच्छी अच्छी चीज़ें निकली वो सभी लोग देवता और दानव आपस में बांट रहे थे। लेकिन जब विष निकला तो सभी का एक प्रकार से थरथरी कांपने लगी, सभी लोग डगमग डगमग डो, डोलन कैलाश लगा, डमाडोल भारुद्रासन थर थर कांपन कैलाश लगा, ठीक है। तो इस तरीके से जब विष निकला दहकता हुआ तो उसको भगवान भोलेनाथ बाबा ने अपने कंठ में धारण किया, ठीक है। तो सुश्रुत जो है किसके लिए प्रसिद्ध है भैया? ये प्लास्टिक सर्जरी का जनक इनको माना जाता है और लगभग 1000 से 800 ईसा पूर्व के बीच कभी-कभी भारत में रहते थे और भारत, प्राचीन भारत में चिकित्सा की प्रगति के लिए जिम्मेदार यही हैं सुश्रुत। सुश्रुत को किसने पढ़ाया था बताएं? सुश्रुत को किसने पढ़ाया था? सुश्रुत की एक समृद्ध विरासत में आए थे ये विद्वानों की। सुश्रुत स्कूल में आयुर्वेदिक ज्ञान को समझाने वाले पहले व्यक्ति थे धन्वंतरी, जिन्होंने इसे दिवोदास को सिखाया था, जिन्होंने इसके बदले में इसे सुश्रुत औप मतलब कि औपधेनव औरभ्र, इसके अलावा पौषक मतलब कि पौष कलावत, गोपुरक्षित और भोज, इन सभी को सिखाया था। तो राजा भोज को भी एक प्रकार से इसका ज्ञान था। दिवोदास को सिखाया किसने? धन्वंतरी ने। सबसे पहले ब्रह्मा ने धन्वंतरी को बताया, फिर धन्वंतरी ने दिवोदास को सिखाया, फिर दिवोदास ने, दिवोदास के कई शिष्य हुए सुश्रुत, औपधेनव, औरभ्र, ठीक है, पौष कलावत, गोपुरक्षित और भोज, इन सभी लोगों को सिखाया। ये बात ध्यान रखेंगे। इकसठ नंबर प्रश्न, सुश्रुत संहिता कहाँ है? सुश्रुत संहिता की पुरानी, सबसे पुरानी जो है वो जो प्रति है वो पांडुलिपि में है और वो ताड़ के पत्ते की पांडुलिपि में से एक है जो नेपाल में खोजी गई है। इसे कैंसर लाइब्रेरी नेपाल में पांडुलिपि K L K L six nine nine के रूप में संरक्षित किया गया है नेपाल की लाइब्रेरी में। इसकी डिजिटल प्रति नेपाल जर्मन पांडुलिपि संरक्षण परियोजना जो है इसके द्वारा संग्रहित है, इसको बचा करके रखा गया। पांडुलिपियाँ होती पुरानी प्रतियाँ जो होती हैं, ताड़ के पत्रों पर पहले लिखा जाता था, ताड़ के पत्ते जो होते थे। बासठ नंबर प्रश्न है, मैंने पांडुलिपियाँ देखी हैं। पांडुलिपि होती बहुत पुरानी लिपियाँ जो बहुत पुराने लोगों ने अपने हाथों से लिखा है वो पढ़ी हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने जो लिखा है, तुलसीदास जी की जो रामचरितमानस है, या ऐसे तमाम प्रकार की जो लिपियाँ हैं वो सब आप देखेंगे तो बी एच यू में आप जाएंगे, बी एच यू के जो है कला, साहित्य कला और उसमें भवन में जाएंगे तो मतलब कला भवन, भारत कला भवन है वहाँ पर। तो भारत कला भवन में आप जाएंगे तो वहाँ पर एक प्रकार से बहुत पुरानी पुरानी मूर्तियाँ, बहुत पुरानी पुरानी पांडुलिपियाँ आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो जा कर के आप वहाँ पर देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। लगभग बीस पच्चीस रुपये लगते हैं घूमने के लिए, ठीक है। आप जा कर के वहाँ पर देख सकते हैं।
बी एच यू के बच्चों के लिए तो फ्री है, लेकिन अगर आप बाहर से जाते हैं तो आप भी घूम सकते हैं और जाके जाएंगे तो आपसे बाकायदा आधार आधार कार्ड लेंगे और मोबाइल वोबाइल बहरे मतलब कि बाहर ही जमा हो जाएगा आपका, फिर अंदर जाने देंगे आपको, ताकि फ़ोटो वगैरह आप ना ले लें। उसको छू भी नहीं सकते मूर्तियों को आप। अगला प्रश्न है, सुश्रुत संहिता कब लिखी गई थी बताएं। सुश्रुत संहिता कब लिखी गई थी फटाफट से आप बताएंगे। ये ग्रंथों के दो मुख्य समूह आयुर्वेदिक चिकित्सा की नींव बनाते हैं। ये दो मुख्य ग्रंथ सुश्रुत संहिता और चरक संहिता, ये दो ग्रंथ जो हैं ये एक प्रकार से आयुर्वेदिक चिकित्सा के दो नींव हैं, दो आधार हैं, दो पिलर हैं। सुश्रुत संहिता छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रसिद्ध चिकित्सक और सर्जन सुश्रुत के द्वारा लिखी गई थी। तिरसठ नंबर प्रश्न, सारंगधर के रचनाकार कौन है? सारंगधर संहिता की अगर बात की जाए तो आयु मतलब कि आयुर्वेद भय मतलब कि भैषज्य कल्पना का महत्वपूर्ण ग्रंथ सारंगधर संहिता आयुर्वेद का प्रसिद्ध ग्रंथ है। तो भैषज मतलब कि भैषज मतलब कि भैषज्य कल का है ये। इसके रचयिता कौन है? सारंगधर हैं। सारंगधर संहिता के रचयिता कौन है भैया? सारंगधर हैं, ठीक है। इसकी रचना बारहवीं शताब्दी में हुई थी, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। सारंगधर किसके दरबारी कवि थे? सारंगधर की अगर बात की जाए तो रणथंबेर रणथंबोर के राजा थे हमीर, उनके गुरु थे राघव देव, उन्हीं के पोते थे सारंगधर। उनके पिता का नाम था दामोदर, ठीक है, और उनके बच्चे का नाम मतलब कि राघव देव के पुत्र थे दामोदर, दामोदर के पुत्र थे सारंगधर, सारंगधर ने ही लिखा सारंगधर संहिता, ठीक है। सारंगधर अपने समय में संगीत के क्षेत्र में का एक प्रसिद्ध व्यक्ति थे। अच्छा, संगीत शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? संगीत शास्त्र का जनक जो है सामवेद को माना जाता है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। सारंगधर ने हमीर रासो ग्रंथ की रचना करी जिसमें उन्होंने राजा हमीर के चरित्र का बखान भी किया है। एक बात यहीं पर आपको और मैं बताना चाहूँगा, अगर आपको को करिकुलर की परीक्षाओं से रिलेटेड वीडियो देखनी है या आप सोच रहे हैं कि आपको communication skill and personality development के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, क्या देखना पड़ेगा, कैसे आपकी तैयारी होगी, तो आपको बता दूं कि ये को करिकुलर परीक्षाओं के लिए आप विजिट कर सकते हैं को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको बहुत सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी को करिकुलर जो है से रिलेटेड। को करिकुलर की परीक्षाओं की अगर बात की तो अगर आप किसी भी सेमेस्टर में को करिकुलर परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को जरूर दें, मतलब कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चूँकि ये चैनल मैंने बनाया है आपकी परीक्षाओं की तैयारी के लिए, अनिवार्य प्रश्न पत्र की तैयारी के लिए। चूँकि अनिवार्य प्रश्न पत्र में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती थी तो इसीलिए मैंने एक सेपरेट चैनल बना दिया जिसमें आपको को करिकुलर परीक्षाओं की तैयारी करवाई जाती है। पैंसठ नंबर प्रश्न, सारंगधर कौन है बताएं। सारंगधर कौन है? तो सारंगधर जो है भगवान नारायण यानी विष्णु के नामों में से एक नाम है जो भगवान श्रीमन नारायण के भक्तों के द्वारा व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। सारंगधर बेसिकली ये एक प्रकार से मैंने बताया आपको कि राघव देव थे, हमीर राजा रणथंभौर के थे, उन्हीं के जो है गुरु थे राघव देव, उन्हीं के पोते थे सारंगधर, ठीक है। सारंगधर संहिता में कितने अध्याय हैं? सारंगधर संहिता की अगर बात की है, सारंगधर संहिता में बत्तीस अध्याय हैं, छब्बीस सौ श्लोक हैं और इसके तीन भाग या खंड हैं। पूर्व खंड सात अध्याय में और पाँच सौ पचासी छंद में है। मध्यम खंड बारह अध्याय में बटा हुआ है और उसमें बारह सौ इकसठ श्लोक हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
सड़सठ नंबर प्रश्न, भाव प्रकाश किसकी रचना है? भाव प्रकाश जो है आयुर्वेद का एक मूल ग्रंथ माना जाता है। इसके रचयिता भाव मिश्र जी हैं। कौन है? आचार्य भाव मिश्र। भाव प्रकाश में आयुर्वेद औषधियों में प्रयुक्त वनस्पतियों एवं जड़ी बूटियों का वर्णन इन्होंने किया है। भाव प्रकाश जो है मा, माधव निदान और सारंग संहिता को संयुक्त रूप से लघुत्रयी कहा जाता है। किसको किसको? भाव प्रकाश, माधव निदान और सारंग संहिता, इन तीनों ग्रंथों को लघुत्रयी के नाम से जाना जाता है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है लघुत्रयी के बारे में। 68 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, अड़सठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भाव प्रकाश निसंटू क्या है बताएं। भाव प्रयास निघंटू या निसंटू क्या है? फटाफट से आप लोग बताएं। निघंटू, ठीक है। भाव प्रयास निघंटू क्या है? तो भाव प्रयास निघंटू भाव प्रकाश का एक खंड है जिसमें सभी प्रकार के जो है अवधिभज प्राणीज और पार्थिव गुणों के मतलब पदार्थों के गुणकर्मों का विस्तृत विवेचन किया गया है। इसीलिए इस ग्रंथ को भारतीय मैटेरिया मेडिका कहा जाता है। तो आपसे पूछेगा भारतीय मैटेरिया मेडिका किसको कहते हैं, तो आप बताएंगे भाव प्रकाश निघंटु को कहा जाता है। बैजनाथ डाबर, ठीक है, बैजनाथ, डाबर, पतंजलि, हिमालय आदि के द्वारा तैयार की गई आयुर्वेदिक औषधियाँ प्रायः भाव प्रकाश के आधार पर तैयार की जाती हैं। ये बात आप ध्यान रखें। जो भी हिमालया की चीज़ें आती हैं, डाबर की जो चीज़ें आती हैं, बैज बैद्यनाथ की जो चीज़ें आती हैं या पतंजलि के जो प्रोडक्ट बनते हैं, ठीक है, ये सब प्रोडक्ट जो होते हैं आयुर्वेदिक औषधियाँ जो ये सब बनाई जाती हैं, सब भाव प्रकाश के आधार पर ही बनाई जाती हैं, भाव प्रकाश निघंटु के ही आधार पर बनाई जाती हैं, ठीक है। भाव प्रकाश किसकी रचना है? तो भाव प्रकाश को लिखा है भाव, भाव मिश्र ने। किसने लिखा है? आचार्य भाव मिश्र ने लिखा है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे उनहत्तर नंबर प्रश्न है, चरक संहिता में क्या लिखा हुआ है? चरक संहिता में इसमें मानव शरीर से संबंधित तत्कालीन सिद्धांत, हेतु विज्ञान, अनेकों अनेक रोगों के लक्षण, चिकित्सा, ये सब बताई गई है। चरक संहिता में भोजन, स्वच्छता, रोगों से बचने के उपाय, चिकित्सा शिक्षा, वैद्य, धाय और रोगी के विषाद, मतलब रोगी के विषय में विशद चर्चा की गई है। मतलब सभी तरीके से चीज़ें बताई गई हैं, आपको कोई भी कमी आपको मिलेगी नहीं चरक संहिता में। चरक संहिता एक उच्च कोटि का एक प्रकार से ग्रंथ है जो कि भारतीय चिकित्सा प्रणाली का एक प्रकार से आप मैग्ना कार्टा भी मतलब कि भारतीय साहित्य का एक प्रकार से बहुत बड़ा चीज़ इसको मान सकते हैं, बहुत ही उपलब्धि मान सकते हैं अपने आप में। चरक संहिता के लेखक कौन है? चरक संहिता के लेखक हैं चरक। इसका रचनाकाल तीसरी से दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में माना जाता है। इसके इसे चरक संहिता कहते हैं। यह प्राचीन भारतीय चिकित्सा पर एक विस्तृत पाठ है जिसका श्रेय भारत की पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली आयुर्वेद के एक चिकित्सक चरक को दिया जाता है। तो चरक के बारे में तमाम प्रश्न आप लोग जान गए होंगे, ठीक है। बेसिकली चरक संहिता मतलब कि ये चरक, सारंगधर, ठीक है, और सुश्रुत और वाग्भट, ठीक है, भाव मिश्र, ये सब एक प्रकार से यही सब रहे हैं मुख्य रूप से जो कि आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं, जिनके बारे में आपको पढ़ना है। बेसिकली मैंने आपको sanskrit का सिलेबस बताया था, तो उसमें आपको देखें आयुर्वेद का सबसे पहले सामान्य परिचय आपको जानना है, उसका उद्भव और विकास जानना है। प्रमुख आचार्य आचार्यों में आपको पढ़ना चरक के बारे में, सुश्रुत के बारे में, वाग्भट के बारे में, माधव के बारे में, सारंगधर के बारे में, भावमिश्र के बारे में, ठीक है। बाकी आपको कुछ पढ़ना वढ़ना है नहीं। चरक संहिता का जो है सूत्र स्थान आपको पढ़ना है, श्लोक इकतालीस से बानबे तक चरक संहिता का सूत्र स्थान, उसमें चरक संहिता और अष्टांग हृदयम आपको यही दो चीज़ें पढ़नी है। इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें आपको पढ़नी होती है जिसमें मौखिकी वगैरह आएगी, मतलब कि जो पूछा जाएगा आपका वो बाद में देखेंगे। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। इकहत्तर नंबर प्रश्न है भैया, इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि चरक संहिता में स्वस्थ रहने के लिए कौन सी तीन बातें बताई गई हैं? तो महर्षि चरक के अनुसार शरीर में मौजूद वात, पित्त और कफ जैसे अस्थायी दोष जब तक संतुलित अवस्था में नहीं रहते हैं तभी तक इंसान शरीर स्वस्थ, मतलब इंसान का शरीर स्वस्थ रहता है। जैसे ही इनके बीच संतुलन बिगड़ने लगता है मानव शरीर रोगग्रस्त हो जाता है। तो किन किन चीज़ों को? वात, पित्त और कफ, इन चीज़ों पर एक प्रकार से नियंत्रण बतानी बताने का प्रयास किया गया है चरक संहिता में। बहत्तर नंबर प्रश्न, चरक कौन थे? फटाफट से आप बताएंगे चरक कौन थे। तो चरक कनिष्क के दरबारी चिकित्सक थे। उन्होंने आयुर्वेदिक विज्ञान में भी योगदान दिया और उन्होंने चरक संहिता नामक चिकित्सा ग्रंथ भी लिखा। आयुर्वेद के पिता कौन है? तो चरक को आयुर्वेद का जनक माना जाता है। अपनी पुस्तक चरक संहिता में उन्होंने 350 मतलब 340 प्रकार के पौधों और 200 प्रकार के जानवरों का उल्लेख किया है। चौहत्तर नंबर प्रश्न, चरक संहिता कितना पुराना ग्रंथ है? माना जाता है कि चरक संहिता का विकास ईसा पूर्व की तीसरी शताब्दी और ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी के बीच में हुआ था। चरक संहिता आज जिस रूप में मौजूद है, ऐसा माना जाता है कि इसकी उत्पत्ति पहली शताब्दी ईस्वी में हुई होगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चरक संहिता में कुल कितने श्लोक हैं? चरक संहिता में 120 अध्याय हैं, आठ खंड हैं जो कि स्थानम में बटे हुए हैं। चरक संहिता श्लोक छियालीस से सैंतालीस आयुर्वेद में मानसिक स्वास्थ्य, इसमें लिखा है कि जिसकी आत्मा, मन और इंद्रिय स्वस्थ हों वही वास्तव में स्वस्थ होता है। मन, आत्मा और इंद्रियां, इंद्रियां पांच प्रकार की इंद्रियां होती हैं, हाथ, नाक, कान, त्वचा, मुंह, जीभ, ठीक है, आँख, ये सब आपकी इंद्रियां होती हैं। मन, आत्मा और इंद्रिय स्वस्थ अगर आप हैं, आपका है तो आप स्वस्थ हैं, नहीं तो आप अस्वस्थ हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है छिहत्तर नंबर, वाग्भट ने क्या आविष्कार किया था? वाग्भट आयुर्वेद के सबसे प्रभावशाली लेखकों में से एक थे। लेखक के रूप में उनके नाम के साथ कई रचनाएं जुड़ी हुई हैं। मुख्य रूप से अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदयम संहिता, ये दो इनका आविष्कार है वाग्भट का।
अगला पर सतहत्तर नंबर प्रश्न है, अष्टांग हृदय में क्या लिखा हुआ है? अष्टांग हृदय में क्या लिखा है? अष्टांग हृदय में आयुर्वेद के संपूर्ण विषय, काय चिकित्सा, काय चिकित्सा मतलब शरीर की चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, सर्जरी वाला, सा, सालाक, इन सभी मतलब आदि आठों अंगों का वर्णन किया गया है। उन्होंने अपने ग्रंथ के विषय में स्वयं ही कहा है कि यह ग्रंथ शरीर रूपी आयुर्वेद के हृदय के समान है। आयुर शरीर रूपी आयुर्वेद के हृदय के समान है अष्टांग हृदयम, इसीलिए इसका नाम अष्टांग हृदयम रखा है। आठ अंगों के बारे में विस्तार से इन्होंने बताया है। अगला प्रश्न है अठहत्तर नंबर, अष्टांग हृदय में कितने श्लोक वर्णित हैं? बताएं। अष्टांग हृदय में कितने श्लोक हैं? अष्टांग हृदय में कुल मिलाकर के इकहत्तर सौ बीस श्लोक हैं, जिसमें छः खंड हैं, एक सौ बीस अध्याय हैं। वाग्भट ऋषि ने अष्टांग हृदय में बीमारियों को ठीक करने के सात हजार से अधिक सूत्र बताए हैं। तो ये अष्टांग हृदय में ये चीज़ें बताई गई हैं, ध्यान रखेंगे। एक एक पॉइंट को बहुत ध्यान से देखिएगा, वीडियो को दो से तीन बार देख लीजिएगा। आपके सारे जो प्रश्न होंगे आपके दिमाग में होंगे, ऑब्जेक्टिव प्रश्न और लिखित सभी प्रश्नों में आप अच्छा कर पाएंगे। बाकी और भी वीडियोज़ में एक आध देने का प्रयास करूंगा। अगला प्रश्न सेवेंटी नाइन नंबर प्रश्न है, वाग्भट जी कौन थे? वाग्भट की अगर बात की जाए तो वाग्भट जो है अस्ततिक सतीग्रह और द्वितीय स्थितिग्रह के प्रसिद्ध लेखक, भारतीय चिकित्सा पद्धति के प्राचीन विद्वानों में से एक हैं। वाग्भट सरहगुप्त के पुत्र थे। उनका नाम उनके दादा के नाम पर वाग्भट ही रख दिया गया था। वाग्भट जो थे वो एक महान चिकित्सक थे, इसीलिए उन्हीं के नाम पर अपना नाम इनका जो है वाग्भट पड़ा। इनके दादाजी का भी वाग्भट ही नाम था और उनके पुत्र का नाम था सरहगुप्त और सरहगुप्त के पुत्र थे वाग्भट। ठीक है, अगला प्रश्न है अस्सी नंबर, महर्षि वाग्भट कौन थे? बताएं। महर्षि वाग्भट की अगर बात की जाए तो वाग्भट आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदयम इसके रचयिता हैं। प्राचीन साहित्यकारों में यही व्यक्ति हैं जिन्हें अपना परिचय स्पष्ट रूप से दिया गया, मतलब कि दिया है। अष्टांग संग्रह के अनुसार इनका जन्म सिंधु देश में हुआ था, ये बात ध्यान रखेंगे। इक्यासी नंबर प्रश्न है, अष्टांग हृदयम में कितने अध्याय हैं? तो अष्टांग हृदयम की अगर बात की जाए तो उसमें कितने अध्याय हैं? एक सौ बीस अध्याय हैं, उसमें छः खंडों में रचना विभाजित है। ठीक है, इकहत्तर सौ बीस श्लोक हैं, सात हज़ार से अधिक सूत्र एक प्रकार से इसमें बीमारियों के ठीक करने के बताए गए हैं और प्रत्येक में अलग अलग संख्या में अध्याय हैं। चरक संहिता की तुलना में अष्टांग हृदयम और अष्टांग संग्रह दोनों ग्रंथ एक प्रकार से दोनों ग्रंथों में उत्तर तंत्र है जो कई जो है ई एन टी विकारों और उन बीमारियों को कवर करता है जिनकी व्याख्या पहले के ग्रंथों में नहीं की गई थी। यानी कि अष्टांग हृदय में एक प्रकार से आधुनिकता को एक प्रकार से अपने आप में या एक प्रकार से वर्तमान में भी प्रासंगिक माना जाता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण एक प्रकार से ग्रंथ है ये सब। तो इस तरीके से आप लोगों ने इन चीज़ों को जाना। ठीक है, तो इन्हीं सभी के बारे में आपको पढ़ना था। तो बेसिकली जानकारी मैंने कुछ आपको दे दी है, बाकी वीडियोज़ मैं आपको देता रहूँगा और सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। सूत्र स्थान क्या है, निदान स्थान, विमान स्थान, ठीक है, शरीर स्थान, तमाम प्रकार के जो प्रश्न आपके होंगे उसके बारे में मैं चर्चा करने का प्रयास करूँगा। और भी जो है प्रयास रहेगा कि एक आध ठू जो अर्थ वाला आपका पूछा आता है दीर्घ उत्तरीय में, यानी कि जैसे व्याख्या वगैरह को लेकर के जो व्याख्या होती है उस व्याख्या के बारे में भी मैं आपको दो तीन श्लोकों की व्याख्या आपको बताने का प्रयास करूंगा, ताकि आपको डाउट क्लियर हो जाएगी कैसे कैसे क्या प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं। ठीक है, तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती आपको। SHUKLA STUDY POINT आपके साथ बना हुआ है और आपके लगातार कमेंट आ रहे थे इसको लेकर के, तो मैंने सोचा इस पर वीडियो आपको देनी चाहिए, तो मैंने एक प्रकार से वीडियो दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं लगातार देता रहता हूँ। ठीक है, चले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पेपर वन का वीडियोज़ ऑलरेडी दिया है मैंने, आप उसको भी देख लीजिएगा। और जिनका प्राकृतिक चिकित्सा और स्वास्थ्य है, प्राकृतिक चिकित्सा अगर स्वा-, और स्वास्थ्य आपके अगर आपका पेपर का नाम है तो आप उसकी वीडियोस देख पाएंगे। ऑब्जेक्टिव उसका भी मैंने दे दिया है, ठीक है, दो वीडियोज़ उसके ऑब्जेक्टिव पड़े हुए हैं तो आप उसको भी देख लीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।